नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। Bihar में स्वास्थ्य मंत्रालय को लेकर लगातार चर्चा हो रही है। ऐसे में स्वास्थ्य मंत्रालय डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव के पास है, लेकिन तेजस्वी के एक्शन से डॉक्टरों में नाराजगी है और बड़ी बैठक बुला दी गई है। दरअसल ये बैठक डॉक्टरों के द्वारा बुलाई गई है। Bihar के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने डेंगू को लेकर लापरवाही बरतने और अस्पताल में अव्यवस्था को लेकर एनएमसीएच के अधीक्षक को सस्पेंड कर दिया है और पटना में अब एनएमसीएच अधीक्षक के निलंबन के बाद आईएमए नाराज है। डिप्टी सीएम के निलंबन के फैसलों पर सवाल उठाया है। आईएमए ने बगैर स्पष्टीकरण के निलंबन पर ऐतराज जताते हुए कहा है कि वो सीएम नीतीश से मुलाकात करेंगे और नीतीश कुमार ही इस मामले को देखेंगे। नीतीश से हस्तक्षेप की बात कह रहे हैं। दरअसल तेजस्वी यादव दिल्ली में बैठक कर रहे थे और ये बैठक उनकी पार्टी की आंतरिक बैठक थी और इसी बैठक में पटना में एक बड़ा बवाल हो गया। डेंगू को लेकर जिस तरीके से अव्यवस्था फैली और डेंगू का हॉटस्पॉट पटना बन गया, जिसको लेकर स्वास्थ्य व्यवस्था पर सवाल खड़े होने लगे। तेजस्वी यादव अचानक से जो निरीक्षण करने लगे आईजीआईएमएस सहित पटना के जो बड़े अस्पताल हैं, वहां अस्पतालों में निरीक्षण के दौरान उन्होंने अव्यवस्था पाया और अधीक्षक को, एनएमसीएच के अधीक्षक को निलंबित कर दिया गया है। जैसे ही उन्होंने निलंबित किया है और आईएमए ने अब इस मसले को लेकर सरकार से मांग की है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मांग की है कि इस पर नीतीश कुमार कुछ फैसला ले, नीतीश कुमार हस्तक्षेप करे, क्योंकि इस तरीके से किसी भी अधिकारी का निलंबन करना कहां तक सही है। स्वास्थ्य व्यवस्था लगातार Bihar में बिगड़ती चली जा रही है। बिगड़ते स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर हाल ही में लगातार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ कई मंत्री और कई नेताओं की बैठक हुई है स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर। साथ ही पटना के जो बड़े अधिकारी हैं स्वास्थ्य महकमे के, उनके साथ बैठक हुई है और इस बैठक के जरिए ये तय हुआ है कि आने वाले दिनों में कैसे इस व्यवस्था को सुधारा जा सके। लेकिन ये व्यवस्था सुधारने के साथ-साथ और भी बिगड़ता चला जा रहा है। ये व्यवस्था जितना ही सुधारने की कोशिश हो रही है, उतनी ज़्यादा व्यवस्था में बिगाड़ बिगड़ाव देखने को मिल रहा है। अब जो परिस्थितियां हैं वो बदल रही हैं और ऐसे में बड़ा सवाल यही है कि Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से हस्तक्षेप की मांग की गई है। तेजस्वी से नाराज डॉक्टर हड़ताल पर भी जा सकते हैं। इसके पहले पटना के पटना मेडिकल कॉलेज अस्पताल में पीएमसीएच में तेजस्वी का निरीक्षण हुआ था। इस निरीक्षण के बाद डॉक्टर का हड़ताल हो गया था, इसलिए कि वहां जो स्टाफ है उनके साथ अभद्र व्यवहार का आरोप प्रशासन के लोगों पर लगा था। और यही वो वजह है कि एक बार फिर से यह आशंका जताई जा रही है कि डॉक्टर फिर से हड़ताल पर न चले जाएं। डेंगू से जो पटना में अव्यवस्था फैली है, इसको लेकर डॉक्टर के साथ साथ सरकार भी जिम्मेदार है। और कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव ने जिस तरीके से ये एक्शन लिया है, इसको लेकर डॉक्टरों में नाराजगी है। आईएमए ने इस पर नाराजगी जताई है। डॉक्टर एसोसिएशन बड़ी बैठक करेंगे, नीतीश से इस मसले का हल करने को लेकर, हस्तक्षेप को लेकर मांग करेंगे।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।